सुबह ही सुबह हम सभी के घर में काम की बहुत ज़्यादा भागदौड़ होती है। अब चाहे किसी के घर में खेती का काम फैल रहा हो या फिर ऑफिस का हो या फिर बच्चों के स्कूल का टाइम हो, तो इतना ज़्यादा काम हो जाता है। ऐसे में हम अपने फैमिली के लिए कुछ हेल्दी और अच्छा बनाना चाहते हैं, जो कि टाइम की कमी की वजह से बना नहीं पाते हैं। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पोहा की एकदम यूनिक और नई रेसिपी। बच्चे इसको ब्रेकफास्ट और लंच में खुद मांगेंगे आपसे खाने के लिए। पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैंने ले लिया है ये सौ ग्राम पोहा। पोहा जो भी आपके पास अवेलेबल हो, आप कोई सा भी पोहा ले सकते हो। पोहा देखने में तो ज़्यादा लगता है, लेकिन ये वेट में काफ़ी कम होता है। तो जैसे ये सौ ग्राम पोहा है, क्वांटिटी में आपको ज़्यादा नज़र आ रहा होगा। बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि पोहा को ज़्यादा धोना नहीं चाहिए। हम पोहा को यहाँ पर तीन से चार बार बहुत ही अच्छे से धोएँगे, जब तक इसके ऊपर से ये वाइट वाइट पानी निकलना बंद ना हो जाए। तो इसको मैंने धो लिया है और एक छलनी पे मैंने इसको निकाल लिया है। अब मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई रख ली है और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के जितना सरसों का तेल और यहाँ पर हम एक बड़ा सा चम्मच कच्ची मूंगफली डाल देंगे। इसको हम एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर भुनी हुई मूंगफली का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा सा जो उसका टेस्ट होता है कुछ अलग ही आता है और ये जो मूंगफली भुनी जाती है इनका टेस्ट कुछ अलग आता है। तो जब इनका हल्का सा कलर चेंज हो जाए और मूंगफली फटने लगे तो हम इनको तेल से निकाल लेंगे। तो मूंगफली हमारे यहाँ पर तैयार है। और अब हम सेम तेल में डालेंगे एक बड़े से साइज की प्याज को रफली काट कर, जैसे हम लच्छे वाले आकार की प्याज को काटते हैं इस तरीके से काट देंगे। तो आप रफली किस तरह से भी प्याज को काट सकते हैं। जब ये तेल के अंदर जाती हैं तो इसके जो लच्छे होते हैं वो अपने आप से ही खुलने लगते हैं। तो हमें क्या करना है, गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई कर देना है और उनको चार से पाँच मिनट के लिए अच्छा क्रिस्पी सी होने तक भून लेना है, जैसे फ्राई ऑनियन होती है। तो ये हमारी फ्राई ऑनियन बनके तैयार हो चुकी हैं। इनको अच्छे से हम निचोड़ से के निकाल लेते हैं। आधा चम्मच हम सेम तेल में डालेंगे सरसों के दाने और एक चौथाई चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा आप चाहे तो यहाँ पर अवॉइड भी कर सकते हैं। और अब मैंने यहाँ पर एक टमाटर को ले लिया है जिसके मैंने बीज निकाल लिए हैं और दो मैंने यहाँ पर नींबू लिए हैं और दो हरी मिर्च ले ली है। जो हमारा ये सरसों और जो हमारा जीरा है जब ये अच्छे से भुन जाएगा हम यहाँ पर डालेंगे टमाटर। तो अभी हम यहाँ पर मिर्च वगैरह बिल्कुल नहीं डालेंगे, केवल टमाटर ही डालेंगे। ध्यान रहे टमाटर आपको बीज निकाल के ही लेने हैं। तो गैस का फ्लेम हम यहाँ पर लो कर देंगे क्योंकि तेल बहुत ज़्यादा गर्म है, कढ़ाई भी हमारी काफ़ी गर्म है, तो इतनी हीट में हमारे टमाटर सॉफ्ट हो जाएँगे। टमाटर को हमें यहाँ पर मैश नहीं करना है, केवल इन्हें सॉफ्ट ही करना है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दिया है, एक चौथाई चम्मच के जितना नमक डाला, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाला, फ्लेम बिल्कुल लो रखा और इनको अच्छे से मिला लिया। तो टमाटर जो है हमारे यहाँ पर सॉफ्ट हो रहे हैं, हमें यहाँ पर बिल्कुल इन्हें मैश नहीं करना है। तो हमने यहाँ पर ये पोहा डाल दिया है। पोहा आपको अभी ये चिपका चिपका सा नज़र आ रहा है, लेकिन आप ध्यान दीजिएगा जैसे जैसे हम पोहा को चलाएंगे ये खिलता चला जाएगा। अब जो हमने यहाँ पर मिर्च काट के रखी थी और मूंगफली हमने भून के रखी थी और साथ में जो हमने ये प्याज फ्राई करके रखी थी, इनको भी हम यहाँ पे डाल देते हैं, तभी मसालों को अच्छा टेक्सचर आएगा। अब ये जो पाउडर है ये आता है पोहा के साथ।
तो ये टेस्ट पाउडर हम यहाँ पर डाल देंगे। यदि आपके साथ ऐसा होता है कि पोहा के साथ ये टेस्ट पाउडर नहीं आया है तो आप यहाँ पर क्या करोगे, जो मैगी मसाला होता है वो भी डाल सकते हो। अब ये नींबू भी यहाँ पे हम निचोड़ देते हैं। और अब हमें क्या करना है, एक से दो मिनट के लिए इसको कंटिन्यू चलाते रहना है और बहुत ही बढ़िया से इसको मिक्स करते रहना है। तो आप ध्यान दीजिएगा, जैसे जैसा मैं पोहा को यहाँ पर चलाती जा रही हूँ, पोहा हमारा ऑटोमेटिक ही खिलता जा रहा है। बस डेढ़ से दो मिनट के बाद जब आप देखोगे जो पोहा है हमारा बिल्कुल बनके तैयार हो गया होगा। देखिए जैसे नमकीन होती है, जो हमारा चिवड़ा होता है, उस तरीके का ये नज़र आ रहा है आपको। एकदम खिला खिला पोहा बनके हमारा ये तैयार हो चुका है। यकीनन खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, बनाने का तरीका बिल्कुल यूनिक था, लेकिन सिंपल था। आपके सभी के घरों में सभी सामान अवेलेबल होंगे, आप कोई भी सामान यहाँ पे डाल सकते हो। तो ये लीजिए, हमारा बहुत ही बढ़िया पोहा बन के तैयार है। तो आप इस पोहा की रेसिपी को अपने घर में बनाइए, सुबह को अपनी फैमिली को, अपने बच्चों को लंच में दीजिए या फिर आप ब्रेकफास्ट में दीजिए, बहुत ही बढ़िया लगेगा। और हाँ, आपको मैं बता दूँ, जो कि आज ही मुझे मेरे बच्चों से पता लगा है जब मैंने ये पोहा की रेसिपी बनाई है। यदि आपकी फैमिली को, आपके बच्चों को ये पोहा थोड़ा सूखा सूखा लगे, खाने में थोड़ी सी नाक मुँह चिढ़ाए, तो आप पोहा के ऊपर थोड़ा सा सॉस डाल के अपने बच्चों को दीजिएगा, बच्चे बहुत मन लगा के खाएंगे और बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद भी आएगा। I hope आज की ये छोटी सी रेसिपी दोस्तों आपको पसंद आई हो। यदि आपको आज की ये छोटी सी रेसिपी पसंद आई हो तो आप रेसिपी को लाइक, कमेंट और शेयर कर सकते हैं और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर सकते हैं। आज मैं आपसे एक बात और बोलना चाहूँगी, यदि आपको लगता है कि मैं इस रेसिपी में और एक ट्विस्ट दे सकती थी या कहीं कुछ डाल सकती थी या और तरीके से बना सकती थी, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं। मैं आपके एक एक कमेंट का बहुत इंतज़ार करूँगी। चलिए मिलती हूँ आपसे मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।